दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Kenneth Anderson की book the call of the man eater और उसकी स्टोरी चल रही है the black rogue of Moyar valley. उसका सेकंड पार्ट है। पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि एक काले रंग का हाथी जो एकदम काले रंग का था और जिसके शरीर पर बाल भी थे, वैसे बाल जैसे कि हाथी के बच्चे को होते हैं, और वो लगातार वारदात कर रहा था। उसने पहले एक आदमी को मारा, उसके बाद एक बैलगाड़ी पे हमला किया, गाड़ीवान को चीर दिया दो टुकड़ों में, और दो आदमी भागने में सफल रहे। दो बैल थे, उसमें से उस बैल को मारा जो कि सफेद रंग का था, जो काले रंग का बैल था उसे छोड़ दिया, वो भाग गया। गाड़ीवान को भी इसलिए मारा क्योंकि उसने सफेद रंग की धोती और सफेद रंग की शर्ट पहनी हुई थी। इसके अलावा एक साइकिल सवार पर भी हमला किया और वो भी सफेद कपड़े पहने था, लेकिन किस्मत से वो उछलकर झाड़ी में गिरा और हाथी ने साइकिल तोड़ी और उस साइकिल के मालिक को वो ढूंढ नहीं पाया। अब इसके आगे की कहानी सुनते हैं। अब क्योंकि कलेक्टर ने इस elephant को रोग elephant डिक्लेयर कर दिया था, हाथी को रोग elephant डिक्लेयर करना वैसा ही होता है जैसे किसी टाइगर को मैन ईटर डिक्लेयर करना, और यह बात शायद ये रोग elephant भी समझ गया था। ये अचानक से उस इलाके से गायब हो गया, लेकिन उसने करुम्बा का पीछा किया। ऊटी और मैसूर का जो बॉर्डर था उससे आधा मील की दूरी पर। लेकिन ये जो उसने काम किया था मधुमलाई सेंचुरी के अंदर किया था, जैसे कि वो हाथी जानता हो कि कहां मेरे ऊपर हमला किया जा सकता है, कहां नहीं किया जा सकता, क्योंकि कोयम्बटूर के कलेक्टर ने ऑर्डर दिया था। हालांकि जिस पर उसने हमला किया था करुम्बा, वो जंगल में हनी चुराने गया था और इस बात पर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया। यही माना गया कि चोर को पनिशमेंट मिल गया। अब जैसे कि ट्रंक रोड जाती है ऊटी की तरफ, जो कि एक बहुत ही सुंदर हिल स्टेशन है, सात हजार पांच सौ फीट की ऊंचाई पर नीलगिरी की पहाड़ियों पर। ऊटी जाने वाली रोड दोनों सेंचुरीज के बीच में से जाती है, मधुमलाई सेंचुरी और बांदीपुर सेंचुरी। अब जो ये रोड है ये टिप्पा काड़ू को जब छोड़ती है, टिप्पा काड़ू वही जगह है जहां पर वो दो हाथियों का बैटल हुआ था जिसमें कि ये काला हाथी हार गया था। टिप्पा काड़ू छोड़ने के बाद रोड चालीस मील की चढ़ाई चढ़ती है। एक जगह क्रॉस होती है, उस जगह का नाम है गुदालूर, और उसके बाद बहुत सारे हेयर पिन बैंड्स, तरह तरह की चढ़ाइयां चढ़ते हुए जहां पर बहुत सारी सीनिक ब्यूटी है, ये रोड पहुंच जाती है ऊटी, यानी कि ऊटकमंड। ये रोड वेल मेंटेन्ड है।
इसको मेंटेन करते हैं नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ मद्रास और मैसूर स्टेट। इस रोड में बहुत सारी प्राइवेट कार्स जाती हैं ऊटी हिल स्टेशन जाने के लिए। अब टिप्पा काड़ू से एक शॉर्ट रोड भी है जो कि ऊटी पहुंचती है। अब जो ये शॉर्ट रोड है ये उस काले पुल के ऊपर से होके जाती है जिस पुल पर खड़े होके गांव वालों ने दोनों हाथियों की लड़ाई देखी थी। और ये रोड तीन गांवों से गुजरती है और उन तीन गांवों के नाम हैं मासिनगुड़ी, महावन हल्ला और सेगूर। और इनको क्रॉस करने के बाद रोड एकदम खड़ी चढ़ाई चढ़ जाती है ऊटी जाने के लिए। इस रोड का इस्तेमाल कम ही होता है क्योंकि इसकी कंडीशन भी ठीक नहीं है और इसके जो हेयर पिन बैंड्स हैं वहां पर चढ़ाई बहुत ज़्यादा है। ऐसा नहीं है कि कोई भी इस्तेमाल नहीं करता, लोग करते हैं जिनकी गाड़ी में ज़्यादा हॉर्स पावर होते हैं और जिनके ब्रेक्स की कंडीशन टिप टॉप होती है। अब वो जो पहले वाली मेन रोड है उसमें वो काला हाथी जाता था जब तक कि उसे कलेक्टर ने रोग यानी कि दुष्ट हाथी डिक्लेयर नहीं कर दिया था। लेकिन वो ऑर्डर उन इलाकों में ही था जो कि कोयम्बटूर डिस्ट्रिक्ट में आते थे। बाकी दूसरे इलाके जो मैसूर के थे वहां पर यह हाथी अभी भी प्रोटेक्टेड एनिमल था। लेकिन अब वो हाथी ज्यादा बोल्ड होता जा रहा था। अब वो मोटर गाड़ियों का पीछा भी करने लगा था। अब सेगूर में उसने एक अंग्रेज को अपना निशाना बनाया। वो अंग्रेज जिनका नाम था कॉलेट और वो एंडरसन के फ्रेंड थे। वो शाम को इवनिंग वॉक पे निकले थे। उनके साथ में थी उनकी शॉटगन और पांच कुत्ते थे मोंगरेल। अब कॉलेट इस उम्मीद में अपनी बंदूक और कुत्ते लेकर गए थे, क्या पता कोई मोर मिल जाए, क्या पता जंगली मुर्गा मिल जाए या मिल जाए कोई खरगोश। अब उन्हें क्या मिला था ये तो मुझे नहीं मालूम। मुझे ये मालूम है कि वो सेगूर नदी के किनारे बैठे थे जो कि मोयार नदी की ट्रिब्यूटरी है। उन्होंने अपनी पीठ टिकाई हुई थी एक पेड़ से और उनके पांचों कुत्ते उनके आसपास ही थे। अब शायद कॉलेट भी पानी पीने ही आए थे, लेकिन वो काला दुष्ट भी आ गया पानी पीने। उसने देखा कॉलेट की तरफ, जोर से चिंघाड़ा और चार्ज कर दिया। अब मेरे दोस्त के पास थी शॉटगन जो कि हाथी के केस में यूजलेस है, और दूसरा मेरे दोस्त को पैर में एक चोट लगी थी जिससे वो थोड़ा लंगड़ा कर चलते थे। अब ना तो वो भाग पा रहे थे ना ही पेड़ पर चढ़ पा रहे थे। अब लगता है उनका मर्डर होने वाला था। तभी पांच कुत्तों ने सोचा कि मामला सीरियस होता जा रहा है, इसे अपने ही हाथ में लेना पड़ेगा। और, और उन कुत्तों ने काउंटर अटैक कर दिया हाथी के ऊपर। अब उन कुत्तों ने हाथी के चारों तरफ घूमना शुरू कर दिया। कोई यहां से भौंकता था, अटैक करता था, कोई वहां से। हाथी इतना इरिटेट हो गया कि वो भूल गया कि वो किस पर हमला करने जा रहा है।
वो कुत्तों की तरफ ही घूम गया। कभी किसी कुत्ते को पकड़ने की कोशिश करता था, कभी दूसरे को। वो चाहता था कि अपनी सूंड में उनको लपेटे और उठाकर पटक दे। अब elephant चारों तरफ घूम रहा था। वो कभी इस कुत्ते को पकड़ना चाह रहा था, कभी उसको, और जब एक के पीछे दौड़ता था तो बाकी चार उस पर हमला करते थे और हाथी थक चुका था। अब कॉलेट ने नजर बचाई और एक पेड़ के तने के पीछे छुप गए। और जब हाथी फिर बिजी था, ये जल्दी से निकलकर एक फुटपाथ पे आ गए और लंगड़ाकर जितनी तेजी से भाग सकते थे उतनी तेजी से भागे। और जब तक ये अपने बंगले पहुंचे, देखा पांचों कुत्ते भी आ गए थे। किसी को कोई चोट नहीं लगी थी और बड़े खुश थे, हाँफ रहे थे, लेकिन अपनी पूंछ हिला रहे थे। अब तीन महीने के बाद हाथी वापस पहुंच गया कोयम्बटूर डिस्ट्रिक्ट में और जल्दी ही उसने अपना एक शिकार बनाया। अब एक गांव था जीर गली, ज्यादा दूरी पर नहीं था मोयार वैली से, इतना ही दूर था कि एक बार में कौआ उड़े तो दूसरी जगह पहुंच जाए। अब इस घटना के कुछ दिन के बाद एक अमेरिकन टूरिस्ट एंडरसन से मिलने आए और वो बोले कि क्या आप मुझे ऐसी जगह लेके चल सकते हैं जहां मुझे इंडियन बाइसन के कुछ फोटोग्राफ मिल जाए, ऐसे जिन्हें मैं मूवी में यूज कर सकूं। वो जो जेंटलमैन थे उनके पास बहुत अच्छी फिल्म्स का और पिक्चर्स का कलेक्शन था जब वो अफ्रीका गए थे। यहाँ उनके पास थे राइनो, लायन और अफ्रीकन एलिफेंट्स के पिक्चर्स और मूवीज। अब वो इंडिया आए थे टाइगर और इंडियन बाइसन की रील बनाने के लिए। अब एंडरसन ने उन्हें बताया कि लायन की पिक्चर लेना बहुत आसान है क्योंकि वो खुले घास के मैदान में बैठते हैं। टाइगर की पिक्चर लेना उतना ही मुश्किल है क्योंकि वो घने जंगल में होते हैं और हर वक्त छिपे रहना पसंद करते हैं। अब एंडरसन ने बोला कि बाइसन की फोटो लेना पॉसिबल है, तो फिर यह तय हुआ कि ये लोग साथ में ही जाएंगे। तो ये निकले एंडरसन की कार से तीन दिन की ट्रिप पर। अब एंडरसन बोलते हैं कि मेरी जानकारी में कोयम्बटूर के जंगलों से अच्छा जंगल कहीं नहीं है इंडियन बाइसन को देखने के लिए। ना सिर्फ बाइसन यहाँ पर भारी तादाद में है, जबकि यहाँ पर जंगल भी कम घना है, तो फोटो लेना ज़्यादा अच्छे से हो पाता है। अगर मैसूर की बात करेंगे तो मैसूर में जंगल ज़्यादा घना है। अब एंडरसन ने एक शोलागा जिसका नाम था राचिन, जो कि इनका पुराना मित्र था, उसे उसके गांव से साथ में ले लिया। अब उसके बाद इन्होंने ड्राइव शुरू करी डिम्बुम के लिए और फिर एक नया रास्ता ले लिया होना थेट्टी के लिए। अब ये दिम्बुम तल्लामलाई रोड में सात मील की ऊंचाई पर था और एंडरसन को मालूम था कि यहाँ पर इंडियन बाइसन यानी कि गौर बहुतायत की मात्रा में है। अब इनकी गाड़ी दो बार पंक्चर हो गई रास्ते में और थोड़े बहुत और डिले हुए, तो ये शाम को चार बजे पहुंचे। अब क्योंकि शाम हो चुकी थी तो इस टाइम बाइसन की खोज में जाना सही नहीं था और जैसा कि सारे लोग जानते हैं कि फोटोग्राफी करने के लिए शाम का समय अच्छा नहीं है।
अब इन्होंने अपने अमेरिकन फ्रेंड से बोला कि हम लोग क्या करेंगे कि रुक जाएंगे रात को एक पेड़ के नीचे, अगले दिन सुबह फोटोग्राफी के लिए चलेंगे। अब जो लोकल गांव के निवासी थे आसपास के, उनको एंडरसन ने बताया कि वो लोग किस काम के लिए आए हैं, तो वो लोग बड़े उदास हुए जब उन्हें मालूम चला कि एंडरसन फोटोग्राफी करने आए हैं, शिकार करने नहीं आए। उन्होंने बड़ा जोर डाला कि पास के जंगलों में सांबर डियर हैं, हमारे लिए मार दीजिए। और उन्होंने कहा कि सांबर मिलेंगे वाटर होल पे, आजकल वाटर होल पर शिकार करना मना है और वैसे भी ये गेम स्पोर्ट के खिलाफ है, तो मैंने स्ट्रिक्टली मना कर दिया। अब बहुत सारे शोलागा लोग उस रात आए बॉनफायर पर और फिर राचन को एक शोलागा साथ में ले जाने के लिए तैयार हो गया कि सुबह सुबह मुंह अंधेरे साथ में जाएंगे और वहां पहुंचेंगे जहां पर हैं बहुत सारे बायसन। प्लान यह था कि बायसन के ग्रुप को फॉलो करेंगे जहां ये आराम कर रहे होंगे वहां से। अब एंडरसन ने कहा कि बायसन दिन में नहीं घूमते क्योंकि दिन में गर्मी होती है, वो सुबह और शाम को घूमते हैं। तो यह आइडिया सही था कि ये शोलागा लोग बायसन का ग्रुप जहां आराम कर रहा है वहां का पता ले आए, हम लोग धीरे धीरे सावधानी के साथ वहां जाएं और फिर आराम से फोटो लें। अब जब इनका प्लान फिक्स हो गया तो उन्होंने दुनिया भर की बातें शुरू कर दी और उन दुनिया भर की बातों में एक बात थी दुष्ट काले हाथी के बारे में। हालांकि वो काला हाथी पूरे इलाके में कुख्यात था, ये लोग भी उसके बारे में जानते थे, लेकिन अभी तक उसने इस इलाके में कोई वारदात नहीं की थी। हालांकि वो इस इलाके में देखा गया था, लेकिन उसने किसी को शिकार नहीं बनाया था। सबको लग रहा था इस इलाके को छोड़कर चला गया है। अब रात हो गई और ये लोग सो गए। सुबह हल्का हल्का उजाला होने वाला था, तभी वो शोलागा व्यक्ति आ गया। अभी तक उस दूसरे शोलागा और इनके अमेरिकन फ्रेंड को उस हाथी की उपस्थिति के बारे में मालूम नहीं था। ये तो अच्छा हुआ कि राचन ने मुड़ के देख लिया, नहीं तो हम लोगों में से एक बहुत बुरी मौत मरता। अब एंडरसन ने चारों तरफ देखना शुरू किया कि भागने के लिए क्या उपाय है। आसपास के जितने पेड़ थे वो इतने बड़े नहीं थे कि हाथी से बचा ले। जिस पेड़ पर वो चढ़ते हाथी उसे तोड़ देता। दूर देखने पे एक चट्टान दिखी। चट्टान कितनी बड़ी है, क्या साइज है, इन्हें अंदाजा नहीं लग पाया, लेकिन इन्हें इतना पता था कि डूबते को तिनके का सहारा। यह चट्टान ही उनकी शरण स्थली थी। अब इस वक्त चिल्लाना समझदारी नहीं थी, तो जैसे ही चिल्लाने की आवाज सुनाई देती, हाथी समझ जाता कि ये लोग जान चुके हैं कि वो आ रहा है और वो चार्ज कर देता।
तो उन्होंने बड़े ही धीरे से बोला अपने अमेरिकन फ्रेंड से कि उस तरफ देखो, वो चट्टान है, हमें जल्दी से वहां जाना है क्योंकि काला दुष्ट यहीं आ रहा है। जैसे ही इनके अमेरिकन फ्रेंड ने सुना, जैसे उन्हें सांप सूंघ गया हो। वो बोले कहां, किधर, क्या, क्योंकि उन्हें कुछ सूझ नहीं रहा था। अब इन्होंने जल्दी से अमेरिकन का हाथ पकड़ा और उस चट्टान के डायरेक्शन में तेजी से लेके चलने लगे। और उधर राचन ने दूसरे शोलागा को समझाया कि काला दुष्ट आ गया है। अब हाथी ने अपनी चाल बढ़ा दी थी, क्योंकि इन लोगों को तेज चाल में चलते हुए देख के हाथी समझ गया था कि उसे पहचाना जा चुका है। तो उसने जोरदार चिंघाड़ मारी और इन लोगों के ऊपर चार्ज कर दिया। अब इनके दोस्त ने अपना कैमरा और उसका सामान वहीं फेंक दिया। ये लोग तेजी से भागने लगे और तेजी से ही भाग रहा था काला दुष्ट और बार बार चिंघाड़ रहा था। नीचे कितने पत्थर हैं, कितने कांटे हैं, कितनी झाड़ियां हैं, किसी ने नहीं देखा। तेजी से भागते रहे, तेजी से ही भाग रहा था काला दुष्ट। और ये उस चट्टान तक पहुंच गए। सौ मीटर आगे थे अपने पीछा करने वाले यानी काले दुष्ट से। अब ये स्लोप में एक चट्टान थी जो एक तरफ से तीन फीट की थी, दूसरी तरफ से पांच फीट। अब ये छलांग मार के उस चट्टान पे चढ़े जो करीब तीस फीट लंबी थी और उसके आखिरी छोर पर पहुंच गए। वहां थोड़ी थोड़ी घास भी लगी थी। अब इन्होंने मुड़ के देखा कि हाथी क्या करता है। हाथी इनके पीछे तेजी से आया। ये चट्टान के आखिरी छोर पर खड़े थे ताकि उसके सूंड के दायरे से बाहर हो जाए, और वो अपने पेट तक उस चट्टान पर चढ़ा। अब वो लगातार चिंघाड़ रहा था और अपनी सूंड से जोरदार फूंक मार रहा था। अब हाथी को समझ में आ गया था कि ये लोग उसकी पहुंच से दूर हैं, तो वो साइड से गया, आसपास की झाड़ियां उखाड़ने लगा, इनकी तरफ फेंकने की कोशिश करने लगा। अब हाथी घूम के तो नहीं आया, लेकिन उसे एक पत्थर मिल गया। उसने अपनी सूंड से पत्थर फेंका और इनके दोस्त के बगल से निकला वो पत्थर। अब दस मिनट के बाद उस काले दुष्ट को यह रियलाइज हुआ कि अगर वो तीन फीट की तरफ से आएगा तो इन लोगों तक पहुंच सकता है। अब चीजें बहुत खतरनाक हो गई। अब उसने चिंघाड़ना बंद कर दिया, तेजी से घूमा और उस तरफ पहुंचा जहां तीन फीट की हाइट थी, और उसने अपने पैर रखे, पहले हिला के देखा कि चट्टान स्टेबल है और चढ़ गया। उस टाइम पर राचेन ने अपना दिमाग स्थिर रखा और तमिल में चिल्लाया कि जल्दी से यहां से कूद जाओ, हाथी यहां से कूदेगा नहीं। जिस तरफ पांच फीट की हाइट थी, बोला हाथी को डर लगेगा कि उसका पैर ना टूट जाए। अब ये लोग जल्दी से कूद गए। इनके दोस्त ने आगे भागने की कोशिश की, इन्होंने हाथ पकड़ लिया कि यहीं रुक जाओ, हाथी यहां से कूदेगा नहीं, लेकिन अगर इस इलाके को छोड़कर हम आगे गए तो वो तीन फीट की साइड से उतरेगा और हमें पकड़ लेगा। हमें इस चट्टान के आसपास ही रहना है। अब वो काला दुष्ट चट्टान के आखिरी सिरे पर पहुंच गया जहां उसकी हाइट पांच फीट थी।
अब वो वहां से चिंघाड़ रहा था। वो दृश्य देखने में गजब लग रहा था। उस हाथी ने अपना एक पैर आगे बढ़ाया। वो कोशिश कर रहा था उतरने की, लेकिन हाथी समझ गया था कि वो यहां से उतर नहीं पाएगा, तो वो चिंघाड़ रहा था और ये लोग उसके अगले कदम का इंतजार कर रहे थे। उसके बाद हाथी अचानक से पलटा और उस चट्टान के उस सिरे की तरफ फिर से भागा जहां तीन फीट की हाइट थी। अब वो उतर के उस तरफ से घूम के आ रहा था। इतनी ही देर में ये लोग फिर से चढ़ गए उस चट्टान पे जिस साइड वो पांच फीट की थी। दो बार उस हाथी ने फिर वही दोहराया, फिर गया, तीन फीट की तरफ से चढ़ा, ये लोग फिर कूदे और वहीं खड़े हो गए। अब ये पकड़म पकड़ाई का खेल चल रहा था, लेकिन ये जो पकड़म पकड़ाई का खेल था इसमें कोई आउट नहीं होने वाला था, दुनिया से ही आउट हो जाता। अब एंडरसन बोलते हैं कि अगर हम दो लोग होते तो इस जिम्नास्ट को करने में हमें कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन हम लोग चार लोग थे तो भागा दौड़ी में हम लोग एक दूसरे के ही सामने आ जाते थे और क्योंकि पीछे मौत थी तो स्थिति बड़ी विकट थी। अब थोड़ी देर तक ये गेम चलता रहा और उसके बाद हाथी को लगा कि शायद वो हमें पकड़ नहीं पाएगा, तो उसने वो गेम छोड़ दिया। ये उसकी गलती थी क्योंकि एंडरसन और टीम इतनी बुरी तरह से थक चुके थे कि अगर वो थोड़ी देर और करता तो ये थक के निढाल होके गिर पड़ते। अब हाथी नीचे था और ये लोग आराम से टहल रहे थे उस चट्टान पर। जहां भी अपनी सूंड से इनको पकड़ने की कोशिश करता ये लोग पीछे हट जाते। अब जब ये पकड़म पकड़ाई दोबारा चल रही थी धीमे रूप में, तब ये अपने आप को गाली दे रहे थे कि मैं राइफल क्यों नहीं लाया, मैं इतना आलसी कब से हो गया। अब दोपहर का टाइम था, ऊपर से धूप आ रही थी, नीचे से चट्टान की गर्मी निकल रही थी और इन्होंने अपनी घड़ी देखी, एकदम भरी दोपहर थी। अब ये गर्मी उस काले रंग के हाथी को भी लग रही थी। अब वो एक पेड़ की छाया में खड़ा हो गया। अब वो एक घंटे तक खड़ा रहा और ग्रेनाइट की चट्टान बहुत ही ज्यादा गर्म हो गई थी, उसकी गर्मी को बर्दाश्त करना मुश्किल हो रहा था। अब चट्टान की गर्मी इनके रबर सोल से निकलकर अंदर आ रही थी और एक साथ दोनों पैर नीचे रखना मुश्किल हो रहा था। कभी एक पैर उठाते थे, कभी दूसरा उठाते थे, लेकिन वो जो दो शोलागा थे वो तो नंगे पैर थे, उनके लिए स्थिति बहुत ही विकट थी। दोस्तों, इस एपिसोड को यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram.